20 से 30 परसेंट का डेली प्रॉफिट मिलेगा।
तो मैंने अप्रॉक्स थर्टी थर्टी फाइव थाउजेंड मैंने पेमेंट कर दिए थे, जो थोड़े थोड़े प्रॉफिट होते थे उस पर उन्होंने अपने हिस्से ले लिए थे।
अब इनके पास सत्तर हज़ार लोग हैं, चालीस हज़ार रुपये कह रहे हैं, तो ये चालीस पचास हज़ार का कैपिटल खुद भी कर सकते हैं। तो कॉल बाय कराएंगे, पाँच को पुट बाय करवाएंगे, किसी का चलेगा, इनके फ़ोन बंद हो जाएंगे, इनके फ़ोन चलते रहेंगे। Profit sharing stock market का ये एक ऐसा ब्लैक स्पॉट है जो कि बहुत सालों से चलता आ रहा है, जिसमें कहा जाता है कि आप मुझे अपना डीमेट अकाउंट दीजिए, उसका यूज़र आईडी पासवर्ड दीजिए, उसमें आप पैसे डाल दीजिए, मैं आपके लिए ट्रेडिंग करूंगा और जो प्रॉफिट आएगा उसमें से तीस चालीस टका मेरा, साठ सत्तर परसेंट आपका। नहीं तो आप एक काम कीजिए, आप हमारे पूल डीमेट अकाउंट में, हमारा कंपनी का डीमेट अकाउंट है, उसमें पैसा डाल दीजिए। वो पैसा आप यहाँ पे डालेंगे, बहुत सारे क्लाइंट्स का पैसा है हमारे पास, सबका सारा का पैसा हम इकट्ठे ट्रेड करते हैं। जब इकट्ठा प्रॉफिट आता है तो मैं आपको महीने के आठ, दस, बारह परसेंट तक रिटर्न दिला सकता हूँ, गारंटेड। इस वीडियो में ऐसे केस के बारे में बात करेंगे जिसमें SEBI ने एक्शन लिया है और साथ में किस तरीके से सोशल मीडिया का इस्तेमाल करते हुए profit sharing से आप बच सकते हैं, इसके बारे में भी बात करेंगे। Let's get started. Stock market को कभी भी पैसा कमा के देने के लिए इज्जत नहीं मिलती, हमेशा बदनामी मिलती है, क्योंकि इसका गलत इस्तेमाल करके लोगों को बेवकूफ़ बना के काफ़ी लोग पैसा लेके भाग जाते हैं, इधर उधर हो जाते हैं। अभी जो profit sharing का काम है ना, ये बहुत लोकल लेवल से शुरू होता है, जहाँ पे एक इंसान जो ट्रेडिंग कर रहा है, पैसा कमाता है, लोग उसको अप्रोच करते हैं, पैसा देते हैं, खुद से पैसा डालते हैं और कहते हैं कि आप हमें प्रॉफिट दिलाइए। Profit sharing पे काम होता है। बीस, तीस, चालीस, पचास परसेंट आप रख सकते हैं, बाकी पचास परसेंट मुझे वापस दे दीजिएगा। लेकिन जब नुकसान होता है तो कोई शेयरिंग नहीं होती है, profit sharing होती है, लॉस की कोई शेयरिंग नहीं होती है और उस केस में फ़ोन उठाने बंद हो जाते हैं। अब इस केस में जहां पे Maxx Innovation नाम की कंपनी है, इसमें तीन लोग इन्वॉल्व थे, विशाल लट, जितेंद्र भरभुजिया और विपिन शर्मा। ये तीन लोग अलग अलग क्लाइंट्स को अलग अलग तरीके से रीच आउट करते थे। फॉर एग्जाम्पल, चार शिकायतकर्ताओं की बात करते हैं जिन्होंने SEBI में शिकायत की और इन चारों को अलग अलग तरीके से बरगलाया गया था। Gangadhar H, अब इनको कहा गया था कि आप हमारे साथ पैसा लगाइए, इनको बार बार फ़ोन किए गए थे, टेली मार्केटिंग की गई थी, आप पैसा लगाइए, पैसा दिया इन्होंने। और Maxx Innovation ने क्या किया, फेक आईडी क्रिएट की, फेक ऐप के अंदर फेक ट्रेड दिखाने शुरू कर दी और दिखाया कि आप बहुत सारा पैसा कमा रहे हैं। करीब साठ हज़ार रुपये का नुकसान हुआ। ऐसे ही शिकायत करता है Satya Prakash Pandey. अब इनको कहा गया कि आप हमारे साथ इन्वेस्ट कीजिए, इन्होंने दो लाख रुपये इन्वेस्ट किया भी और साथ में सत्तर हज़ार रुपये अलग से किया। दो लाख पे इनको कहा गया कि आपको हर महीने बारह परसेंट का रिटर्न गारंटेड मिलेगा। देखिए, जो पैसे देने वाले हैं उनको भी ये समझना जरूरी है, इस वीडियो के माध्यम से समझ लीजिए, कुछ वीडियोस पहले भी किए। देखिए, गारंटेड वर्ड पॉसिबल ही नहीं है, मतलब इलीगल अलग बात है, लेकिन ये पॉसिबल भी नहीं है कि कह के देना कि मैं दस बारह परसेंट, मैं पाँच परसेंट गारंटी, मैं दो percent guarantee, impossible. Stock market is subject to market risk, यहाँ पे कभी भी कुछ भी हो सकता है। That is why guarantee is not realistic, it's impossible and also it is illegal. तीसरी शिकायत करता थे Amarendra Kumar Singh, इनको कहा गया कि आप पैसा लगाइए, इन्होंने साठ हज़ार रुपये लगाया पचास पचास परसेंट की profit sharing के ऊपर, फिर नुकसान होना शुरू हो गया और आज तक उनके फ़ोन उठाए नहीं गए हैं। एक Sangita जी हैं जिनको शिकायत हुई, उनको भी इस तरीके से व्हाट्सएप के स्क्रीनशॉट दिखा के टिप्स वगैरह दिए गए और उस केस में भी उनका नुकसान करवाया गया। अब देखिए, चार केस थे, चार लोगों ने शिकायत की है, चालीसों होंगे, चार सौ होंगे, I don't know the number, but काफ़ी लोग होंगे जो कि Maxx Innovation जैसी कंपनी और ऐसी बहुत सारी कंपनीज में अपना पैसा या बहुत सारे लोगों के हाथ में अपना पैसा पकड़ा देते हैं, गारंटीड रिटर्न्स, टिप्स, नहीं तो Profit sharing के ऊपर। अब Maxx Innovation की वेबसाइट जो कि आज की तारीख में बंद हो चुकी है, SEBI ने इनकी आर्काइव निकाले और देखा कि इनकी वेबसाइट पर लिखा है कि हम आपको अलग अलग फाइनेंशियल सर्विसेज देंगे, हम आपको अलग अलग तरह के टिप्स प्रोवाइड करते हैं, इनके तीन से चार और इनके प्लान तीस चालीस हज़ार रुपये महीने से लेकर करीब चार लाख रुपये साल तक के प्लान अवेलेबल थे। इनके Bank account खोले गए, चेक किया गया कि कितना पैसा इस तरह से कमाया है। तो विशाल लाठ ने करीब तिरानवे लाख तिरतालीस हज़ार नौ सौ तिरसठ रुपये, जितेंद्र भरपूरिया ने करीब सैंतीस लाख छब्बीस हज़ार सात सौ उनहत्तर रुपये और विपिन शर्मा ने करीब तीस लाख चौबीस हज़ार छः सौ इकसठ रुपये, मतलब करीब एक करोड़ साठ लाख रुपए यही बातें बोल बोल के अलग अलग लोगों का नुकसान करवाया। और दोस्तों ये पैसा वो है जो कि फीस के रूप में दिया गया था, ये पैसा वो नहीं है जो कि नुकसान हुआ है। नुकसान वाला पैसा जनरली आठ दस गुना होता है। अब SEBI ने Maxx Innovation कंपनी को कहा है कि देखिए आप ये सारा का सारा पैसा वापस रिफंड कीजिए, आपको तीन महीने का समय मिलता है। तो जिन लोगों ने भी Maxx Innovation या ये तीन नाम जो लिए हैं हमने, इनको पैसा दिया है, तीन चार साल, पिछले तीन चार साल का डेटा निकाल लें, पाँच साल तक दो हज़ार उन्नीस से लगा लें, आपने पैसा दिया है तो आपका पैसा मिल सकता है। अखबार में भी आएगा, इनके कॉन्टैक्ट डिटेल्स आपके पास होंगे। इनको अगले तीन महीने के अंदर आपका फीस वाला पैसा आपको रिफंड करना है। दूसरी चीज़, इनके ऊपर अठारह लाख रुपए, छः लाख रुपए पर पार्टी के हिसाब से पंद्रह ईबी सेक्शन का इस्तेमाल करते हुए इनके ऊपर अठारह लाख रुपए का पेनल्टी अलग से लगाया है। Very good move. SEBI की तरफ से ये केस सॉल्व किया है डॉक्टर अनीता अनूप जी ने। The case has been taken care of pretty well and काफ़ी डिटेल आउट रिसर्च किया गया और I am happy the fact that penalty अच्छी खासी लगाई गई है। अब देखिए ये एक केस है। फेक इन्फ्लुएंसर सीरीज हम जो करते हैं उसमें शिकायत का एक फॉर्म होता है, लोग भरते हैं। ऐसी दस बारह शिकायत हमें भी आ चुकी हैं जहाँ पे अलग अलग टेलीग्राम चैनल का इस्तेमाल करते हुए, व्हाट्सएप ग्रुप का इस्तेमाल करते हुए सामने से लिखा हुआ है कि हम आपका अकाउंट हैंडल करेंगे। ये अकाउंट हैंडलिंग भी सेम होता है। फॉर एग्जाम्पल मार्केट मार्वल्स, ये एक टेलीग्राम चैनल है, इसमें करीब चौदह हज़ार दो सौ अड़तालीस लोग हैं और यहाँ पे सामने से लिखा हुआ है कि अकाउंट मैनेजमेंट सर्विसेज पचास पचास परसेंट Profit sharing, पचास हज़ार से नब्बे हज़ार रुपये आपको मिनिमम डिपॉजिट करना पड़ेगा और आपको रोज़ बीस से तीस परसेंट का डेली प्रॉफिट मिलेगा। देखिए ऐसी चीज़ें आपको सामने से दिख जाएं तो आपको इतना समझदार होना पड़ेगा ताकि आपको सामने से पता लग जाए कि यार ये गलत बात है, ये नहीं हो सकता है, मैं साइड से निकल जाता हूँ। यहाँ पे पैसा देने की आपको बिल्कुल ज़रूरत नहीं है क्योंकि वो आपका पैसा लेने ही बैठा है, आपको पैसा देने के लिए नहीं। That is one. Then Q seven trading solutions, इनके सत्ताईस हज़ार सात सौ पैंसठ मेंबर्स हैं, मोर लेस सिमिलर स्टफ। इनका कहने का तरीका थोड़ा अलग है। ये आपको बोलेंगे कि आप अपना अकाउंट लिंक कर दीजिए हमारे साथ और इसमें इन्होंने अलग से हैंडल दिया हुआ है। बाजार के पंडित इकतीस हज़ार फॉलोअर्स और इनके पास भी पीएमएस अकाउंट हैंडलिंग सर्विस है। कैपिटल रिक्वायरमेंट पाँच लाख रुपया, देखिए पचास percent profit sharing, minimum capital एक लाख रुपए, डेली प्रॉफिट बीस हज़ार रुपये, शाबाश। Then there is Fox Trade Investment, इनके भी सत्तर हज़ार पाँच सौ लोग मेंबर्स हैं और ये भी कह रहे हैं पचास परसेंट Profit sharing, दस से तीस परसेंट डेली रिटर्न्स एक्सपेक्टेड। अगर देखिए इतना पैसा सच में ये बना के देते तो अगर चालीस हज़ार रुपया मिनिमम कैपिटल ये कह रहे हैं और उसमें से आपको मान लीजिए कि बीस परसेंट प्रॉफिट दिलाएंगे, पच्चीस परसेंट दिलाएंगे मैथ ईजी करने के लिए, तो दस हज़ार रुपये प्रॉफिट दिला दिया, उसमें से पचास परसेंट इनका, पाँच हज़ार रुपये। अब इनके पास सत्तर हज़ार लोग हैं, चालीस हज़ार रुपये कह रहे हैं, तो ये चालीस पचास हज़ार का कैपिटल खुद भी कर सकते हैं, धीरे धीरे करके लाखों का कर सकते हैं। ये अपना खुद का कैपिटल के बेस पे हंड्रेड परसेंट Profit sharing क्यों नहीं करते खुद के साथ? क्योंकि इनको नहीं करना है, क्योंकि इनसे होगा नहीं, सिर्फ ये आपके पैसे के ऊपर नजर रखा हुआ है। जैसे ही प्रॉफिट, शुरू में प्रॉफिट शायद आएगा तो कैसे आ सकता है, दस लोगों से पैसा लेंगे, पाँच को कॉल बाय कराएंगे, पाँच को पुट बाय करवाएंगे, किसी का चलेगा, इनके फ़ोन बंद हो जाएंगे, इनके फ़ोन चलते रहेंगे, इनमें से फिर तोड़ेंगे। This keeps on going and we talking about ten people, could be five hundred, could be five thousand. And इस केस में तो टेलीग्राम चैनल पे सत्तर हज़ार लोग हैं। इसके अलावा हमने कुछ लोगों से बात भी की जिन्होंने P M S, portfolio management services, ये वाली इलीगल वाली ली थी। उनसे क्विकली जानने की कोशिश करते हैं कि उनको किस तरीके से इस सिस्टम में, Profit sharing के सिस्टम में लाया गया, किस तरह से उन्होंने पैसे का नुकसान किया, ताकि आप भी उनके साथ रिलेट कर सके। Let's have a quick look.
उन्होंने एक्चुअली एक मेरे फ्रेंड ने, फ्रेंड को उन्होंने कांटेक्ट करा था, तो उसको दो चार दिन प्रॉफिट हुए थे, तो मैंने भी उनसे कांटेक्ट करा और उसके बाद से उन्होंने कहा कि हम ऑपरेटर से कॉल लेते हैं फिर आपको प्रोवाइड करते हैं, हम डेली कॉल नहीं देते, दिन में एक ही कॉल देते हैं और ऑपरेटर से कॉल आती है हम आपको प्रोवाइड करते हैं और Profit sharing बेसिस पर रहेगी। थर्टी परसेंट वो लेते थे शेयरिंग के। शुरू के दो तीन दिन प्रॉफिट हुए और शुरू के दो तीन दिन प्रॉफिट हुए, उन्होंने अपने पैसे ले लिए। फिर एक दिन कैपिटल ख़त्म हो गई। मैंने पूछा ऐसा ज़्यादा लॉस आ रहा था, अप्रॉक्स सेवेंटी एट्टी थाउजेंड। आप मैंने स्क्रीनशॉट भी शेयर करे हैं तो उसमें अब लिखा है कि एस एल की रिक्वायर्ड नहीं है, तो ऐसा बोले तो मैंने कहा ठीक है। उस दिन कैपिटल चली गई पूरी। फिर उन्होंने कहा कि आज ऐसा हो गया है, ऑपरेटर ट्रैप हो गए, आप दोबारा कैपिटल डालिए और फिर हम आपको रिकवर कर देंगे। तो फिर ऐसा हुआ, फिर मैंने कैपिटल डाला, ऐसे करके दो तीन बारी में तीन चार लाख रुपए मेरे चले गए वो गए थोड़े।
Oh my God.
और उनको मैंने अप्रॉक्स थर्टी थर्टी फाइव थाउजेंड मैंने पेमेंट कर दिए थे, जो थोड़े थोड़े प्रॉफिट होते थे उस पर उन्होंने अपने हिस्से ले लिए थे तीस पैंतीस हज़ार रुपये अप्रॉक्स। और ऐसा मेरे साथ ही नहीं, दो फ्रेंड और हैं, उससे उनको साथ भी हुआ था, उनसे भी उन्होंने पैसे ले लिए थे। तो फिर मैंने आपका वीडियो देख रहा था जिसमें आपने रियल स्टार वाले ऑफ चार्ट जो कोई थे,
हाँ, बाप ऑफ चार्ट। हम्म।
उनके उनका वीडियो पे मैंने देखा, तो फिर मैंने आपके उस पर जाके अपना रिक्वायरमेंट सुझा था कुछ दिन, तो फिर आपकी टीम ने कांटेक्ट किया।
They ask for fifty thousand deposit. उन्होंने कहा कि अगर आपने या उनने कहा अगर आपने इंडेक्स करना है तो दस हज़ार दीजिए, बोथ करना है तो फिफ्टीन थाउजेंड दे दीजिए।
अच्छा।
मैंने कहा ये है क्या? उन्होंने कहा हमने अपने सिस्टम में आपका वो सॉफ्टवेयर लगाना है तो उसमें हम करेंगे। तो बिल्कुल आप बिलीव नहीं करेंगे, हम भी उस टाइम पे जैसे हम पढ़े लिखे होके भी अनपढ़ बन जाते हैं, सो अनपढ़ की तरह हमने उसके दे दिया।
हम्म।
एंड आफ्टर दैट उनके साथ वही सिस्टम था जो दिलीप साहब बोल रहे थे कि सेवेंटी थर्टी था।
तो आई थिंक दशहरा के टाइम पे 2023 दशहरा के स्टार्टिंग डे में I think next day holiday था। उससे पहले उसने अकाउंट में दो लाख डालने के लिए बोले थे, सर हम ट्रेड करते हैं, आप टेंशन मत ले लीजिए, we will give good profit,
अच्छा। ओके।
कम से कम आपको बीस हज़ार तो मिल ही जाएगा दिन का ऑन अ वर्क डे।
दस परसेंट दिन का?
हाँ, दिन का बीस हज़ार मिल जाता आपको। तो मैंने कहा, मैंने भी मैंने एक कैलकुलेशन करनी है, ठीक है इसने बीस हज़ार बोला है तो कम से कम मेरे को दस हज़ार तो आएंगे। मैं I went fifty percent down, इतना तो आ सकता है और it can be zero on a day.
हम्म, इतना तो आएगा।
मैं ये कैलकुलेशन देके घूम रहा था, जीरो है तो भी ठीक है, मैंने भी खुद जीरो कर दिया उस दिन, माइनस फाइव थाउजेंड से मैंने जीरो पे ला के रख दिया था। तो ओके ठीक है बोल के उसने फर्स्ट डे अच्छा प्रॉफिट दिया सर, लाइक ऑलमोस्ट फिफ्टी थ्री आसपास फिफ्टी थ्री थाउजेंड का प्रॉफिट दिया था, बहुत अच्छा प्रॉफिट था। I was really happy on that first day. मैंने कहा चलो भाई ठीक है। तो उसने सेम एज यूजुअल जैसे यासिर सर ने बोला था कि थर्टी थाउजेंड उसने ले लिया। मैंने कहा ठीक है, हम है पैसा है तो दे देंगे, उसने प्रॉफिट दिया तो उसमें कोई दो राय नहीं।
मैं पेन पॉइंट, ये पेन पॉइंट ही है लाइफ के जो बंदा ज़्यादातर भूलना चाहता है। But thank you so much for sharing and going back to that. This will help a lot of people honestly to to not get into all this. और जहाँ तक portfolio management services PMS की बात है ना, जैसे कि Maxx Innovation के केस में पीएमएस का रेगुलेशन वायलेट हुआ है, पीएफयूटी भी वायलेट हुआ है और इन ए सेंस SEBI का खुद का रेगुलेशन एक्ट 93 वाला भी वायलेशन हुआ है। बट जहाँ तक पीएमएस की बात है तो portfolio management services India में एडवाइजर्स लीगल तरीके से SEBI की तरफ से देने वाले करीब 444 लोग ही हैं, 444 पीपल जो रजिस्टर्ड है SEBI के साथ। इस लाइसेंस को पाने के लिए आपको एप्लीकेशन जब देना है तो एक लाख रुपए देना पड़ेगा, नॉन रिफंडेबल। दस लाख रुपए आपको तब देना है जब आपका एप्लीकेशन मतलब आपका लाइसेंस आ जाता है, रजिस्टर हो जाते हैं आप। उसके बाद आपकी खुद की नेटवर्थ कम से कम दो करोड़ रुपए होनी चाहिए। आपके पास पाँच लाख रुपए अलग से होने चाहिए जब भी आपको लाइसेंस को रिन्यूअल करना है। आपके क्लाइंट को कम से कम पचास लाख रुपए लेके आना पड़ेगा टेबल के ऊपर जब वो उसको इन्वेस्टमेंट करना है। पीएमएस सर्विसेज लीगल तरीके से लेनी है तो minimum capital requirement from a client is also fifty lakh rupees. पाँच दस पचास हज़ार चालीस हज़ार हो ही नहीं सकता, अलाउड ही नहीं है। तो जो ये पीएमएस portfolio management services या Profit sharing का काम है, चाहे लोकल लेवल पे हो रहा है, चाहे सोशल मीडिया का इस्तेमाल करते हो रहा है, एवरीथिंग इज रॉन्ग, इलीगल अलग मुद्दा है, पॉसिबल नहीं है आपको पैसा मिलेगा। शॉर्ट टर्म में आपको थोड़ा थोड़ा बहुत पैसा दिख जाए, लेकिन लॉन्ग टर्म में आपका ही नुकसान है जो पैसा दे रहा है। मेक श्योर कि आप ऐसे लोगों से दूर रहें, ऐसी स्कीम से दूर रहें। पहले अलग-अलग तरीके से स्कीम से बेवकूफ़ बनाया जाता था, ये भी एक स्कीम है जो आज चल रही है, काफ़ी समय से चल रही है, चलती रहेगी, लेकिन आप अपने आप को बचा के रखें। That is the only motive of this video and I hope आप आपके जानने पहचानने वाले जिनको आप ये वीडियो शेयर करने वाले हैं, इन तरह की Profit sharing की स्कीम्स में नुकसान को देखते हुए लालच की तरफ नहीं जाएंगे। अभी के लिए इतना ही वीडियो, अगली वीडियो में जल्दी मिलेंगे। इसको देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। Bye bye.